Subscribe to our channel and tap the bell notification icon to never miss a tech video from geekyshubh. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं Amazfit Bip touch screen smart watch का रिव्यू। वीडियो में आप लास्ट तक बन रही है ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके कि अगर आप जेब से 5000 रुपये खर्च करके Amazfit Huami Bip smart watch लेना चाहते हैं तो क्या आप ले सकते हैं, लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। तो वीडियो में आप लास्ट तक बन रही है ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Shubham, let's start the video. सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं डिज़ाइन और डिस्प्ले की। अगर डिज़ाइन की बात की जाए तो 1.28 इंच का आपको डिस्प्ले मिलता है, 2.5D curve glass मिलता है जो कि बहुत ही क्लासी लगता है देखने से। जो वॉच है वो काफ़ी स्लिम मिलती है आपको और जो इसका वेट है वो केवल 33 ग्राम्स होता है स्ट्रैप्स के साथ, यानी बहुत ही हल्का है और बहुत ही आपको यूजेबल रहेगा। बहुत 24 घंटे आप इसको पहन के रख सकते हैं अगर आप चाहें तो। प्लास्टिक हाउसिंग है, मैट फिनिश है, देखने में सुंदर लगता है। 2 पॉइंट कॉन्टैक्ट चार्जिंग डॉक आपको इसमें मिलता है तो चार्जिंग के लिए भी आसानी है और क्वालिटी जो है वो अच्छी है, मतलब इस टाइप की जो क्वालिटी है वो मुझे काफ़ी अच्छी लगी अगर इस प्राइस रेंज की बात की जाए तो। डिस्प्ले की बात की जाए तो ट्रांस रिफ्लेक्टिव डिस्प्ले आपको मिलता है, क्रिस्टल क्लियर आउटपुट आपको ये आराम से दे देता है। अगर देखा जाए ब्राइट बैकलिट की तो एडजस्टेबल है, इसकी ब्राइटनेस आप कम से ज़्यादा कर सकते हैं। सनलाइट में ये काफ़ी अच्छा रीडेबिलिटी देता है और काफ़ी ज़्यादा रिस्पॉन्सिव है, तो मुझे उसमें कोई शिकायत नहीं लगी अगर रीडेबिलिटी की बात की जाए, डिस्प्ले की बात की जाए तो। हाँ, अगर कलर्स की बात की जाए तो लो रिजोल्यूशन होने की वजह से कलर्स उतने वाइब्रेंट नहीं है, लेकिन प्राइसिंग के हिसाब से जितना आपको मिलता है सही मिलता है। टच स्क्रीन की अगर बात की जाए दोस्तों तो टच स्क्रीन काफ़ी रिस्पॉन्सिव है और काफ़ी अच्छे से काम करता है। अगर बात कर लें कुछ और मेन फीचर्स की तो DND toggle मिलता है आपको, मेन मेन्यू मिलता है आपको और नोटिफिकेशन मेन्यू मिलता है। DND toggle से आप एक्सेसिबिलिटी कर सकते हैं पुल एंड क्लिक करके। उसके बाद अगर बात की जाए कॉल नोटिफिकेशंस वगैरह की तो आप उसको पुश बटन करके आप सिलेक्ट, साइलेंट या रिजेक्ट कर सकते हैं। अगर बात करें रिस्पॉन्ड करने की तो आप किसी भी टेक्स्ट नोटिफिकेशन का आप रिस्पॉन्स नहीं दे सकते हैं। आप सारी चीज़ों को ऐप से कंट्रोल कर सकते हैं, चाहे वो आपकी डेली एक्टिविटी हो, स्टेटस हो, एक्सरसाइज मोड हो, वेदर हो, फोरकास्ट हो, अलार्म टाइमर, हर चीज़ को आप सेट कर सकते हैं वॉच में ही और फिजिकल बटन से आप उसको सेट कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं। फाइंड my phone का भी ऑप्शन इसमें आपको मिल जाता है। तो ये सारे फीचर्स आपको मिलते हैं। अगर और फीचर की बात की जाए तो इसमें आपको मिलता है स्पोर्ट्स मोड, जिसमें कि आपको 4 मोड मिलते हैं, run, walk, treadmill, cycling. Swimming mode नहीं मिलता है। GPS और हार्ट रेट सेंसर से इन चीज़ों को आप अपने हिसाब से ऐप से कैलकुलेट कर सकते हैं, अपने हिसाब से इसको ट्रैक कर सकते हैं, तो आपके लिए ये बहुत ही यूजेबल होगा। अगर वॉच फेसेस की बात की जाए तो बहुत सारे इसमें वॉच फेसेस आपको मिल सकते हैं। आप थर्ड पार्टी ऐप्स भी डाउनलोड कर सकते हैं जिससे कि आप वॉच फेसेस को और ज़्यादा ला सकते हैं। स्लीप ट्रैकिंग की बात की जाए तो Xiaomi के स्लीप ट्रैकर्स काफ़ी स्पॉट ऑन होते हैं, 90% एक्यूरेसी होती है। केवल नाइट टाइम डेटा ये स्लीप को ट्रैक करते हैं। तो आप अपने स्मार्टफोन के ऐप से, जो आपका मी ऐप होगा, उससे आप सारी चीज़ों को ट्रैक कर सकते हैं। इसमें सेडेंटरी रिमाइंडर भी आपको मिलता है। सेडेंटरी रिमाइंडर से ये आपको फ़ायदा होता है कि अगर लॉन्गर पीरियड तक आप बैठे हैं तो आपको खड़े होने के लिए दे देता है भैया कि थोड़े खड़े हो जाइए, बहुत देर तक आप बैठ चुके हैं। अगर बात की जाए इसके भाई चार्जिंग टाइम की, तो बैटरी परफॉर्मेंस इसकी जो है वो 60 मिनट्स लगभग चार्ज हो जाता है, 1.5 घंटा तक मैक्सिमम ये 0 to 100% तक चार्ज हो जाता है। अगर वॉच को फ्लाइट मोड पे रखें तो आराम से 30 दिन तक चला जाता है। अगर आप ब्लूटूथ से कनेक्ट करके और बहुत ही नॉर्मल यूज़ करते हैं तो 20 से 25 दिन तक आपका ये घड़ी चलता है। लेकिन अगर फिटनेस ऐप, GPS और 1-1.5 घंटा 2 घंटा अगर आप इसको डेली यूज़ करते हैं तो 10 से 15 दिन तक आराम से ये बैकअप देता है आपको। और ये यूज़ करने के बाद ही आपको ये रिव्यू दिया जा रहा है, तो इसकी बैटरी बैकअप जो है वो काफ़ी अच्छी है। अगर बात करें इसमें क्या क्या कमियां हैं, तो कॉन्ट्रास्ट लो होने की वजह से कभी कभी थोड़ा डल लगता है, अपडेट्स बहुत ज़्यादा इसमें फ्रीक्वेंटली नहीं मिलते हैं, ये एक कमी है। चार्जिंग पॉइंट है वो थोड़ा कोरोड होने लगा है टाइम टू टाइम पे, लेकिन अभी भी वैसा ही रिस्पॉन्स देता है, अभी भी 1.5 घंटे में चार्ज हो जाता है पहले से अभी भी। अगर देखा जाए इसका क्या स्ट्रैप जो है वो बहुत रिप्लेसेबल है या नहीं है, तो ज़्यादा स्ट्रैप्स आपको उतना नहीं मिलते जो कि अफोर्डेबल हों। उसके बाद GPS tracking जो है स्मार्टफोन से आप नहीं ट्रैक कर सकते, तो उसके लिए आपको कंपेनियन ऐप की ज़रूरत पड़ती है। तो ये होता है क्योंकि आप स्मार्टफोन से ही आप GPS को ट्रैक कर सकते हो, ना कि स्मार्ट वॉच से। अगर ये स्मार्ट वॉच में होता GPS tracking का सिस्टम तो काफ़ी अच्छा होता। तो कुल मिला जुला करके अगर मेरा वर्डिक्ट देखा जाए तो लगभग 10 से 15 दिन इसकी बैटरी लाइफ चलती है। आपको ज़रूरी सारे फीचर्स आपको मिलते हैं, GPS, heart rate monitor. 5000 रुपये के अंदर आपका जो घड़ी है वो 20 दिन तक लगभग चल जाता है अगर आप इसको बहुत ही नॉर्मल यूज़ करें तो। सारे फिटनेस फीचर्स मिल जाते हैं जिसकी आपको वाकई में ज़रूरत पड़ सकती है। तो अगर मेरा फाइनल वर्डिक्ट इस वॉच के बारे में हो तो क्या आपको लेना चाहिए? क्या आपको अपने जेब से 5000 रुपीज़ निकाल करके इस वॉच को खरीद लेना चाहिए? तो अगर आपका बजट 5000 है और 5000 तक आप कोई प्रीमियम क्वालिटी का, मतलब 5000 रुपये के रेंज के प्रीमियम क्वालिटी का अगर कोई स्मार्ट वॉच ढूंढ रहे हैं तो आपके लिए amazfit bip एक अच्छा चॉइस होगा, जिसमें कि आपको लगभग सभी फीचर्स मिल जाते हैं। 4 टाइप का आपको स्पोर्ट ट्रैकिंग मिल जाता है, हार्ट रेट मॉनिटर मिलता है, स्लीप मॉनिटर मिलता है, डिस्प्ले काफ़ी अच्छा मिलता है आपको, incoming call and text message notification मिल जाते हैं, बैटरी लाइफ अच्छी मिलती है, GPS मिलता है। केवल आप कॉल्स नहीं कर सकते इससे। तो भाई 5000 रुपये में आप क्या उम्मीद करते हैं? तो कुल मिला जुला करके मेरा वर्डिक्ट ये है कि 5000 रुपये के अंदर में अगर आप कोई स्मार्ट वॉच ढूंढ रहे हैं तो आप इस स्मार्ट वॉच को ले सकते हैं, खरीद सकते हैं। नीचे लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, if you want to buy you can go and just click on the link and buy it. And में मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताता हूँ जो कि आपको स्मार्ट वॉच को यूज़ करने से पहले जानना चाहिए। स्मार्टफोन से जब आप इसको कनेक्ट करेंगे ऐप के थ्रू तो 20 से 25 मिनट्स अप्रॉक्स लगेगा सारे रिसोर्सेज को अपडेट होने में, तो आप इससे घबराइएगा मत, आराम से इसको अपडेट होने दीजिएगा, बहुत ही नॉर्मल है ये। अगर दूसरी बात की जाए कि इसमें और क्या मिलता है आपको, तो सबसे चीज़ है कि आपको IP68 की वाटरप्रूफ रेटिंग मिलती है, लेकिन इसको स्विमिंग मत लेके जाइएगा क्योंकि स्विमिंग सर्टिफाइड नहीं है। तो हो सकता है कि जब आप स्विमिंग करने लेके जाएँ इसको तो आप एक डेड वॉच के साथ वापस आएँ, जो कि आप नहीं चाहेंगे। प्लास्टिक जो है उसका वो प्रोन टू स्क्रैचेज हैं, तो लॉन्ग रन में स्क्रैचेस पड़ सकते हैं, तो अगर थोड़ा आप ध्यान देंगे तो स्क्रैचेस नहीं पड़ेंगे। टन्स ऑफ वॉच फेसेस पे आप डाउनलोड कर सकते हैं, पीसी से और वगैरह से, जहाँ से आप चाहें। उसके बाद इसमें आपको ठीक ठाक मेमोरी मिल जाती है स्टोर करने के लिए ऐप्स को और म्यूजिक को। कॉन्टिन्यूस हार्ट रेट मॉनिटरिंग मिलती है और स्लीप ट्रैकर मिलता है जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगा। तो एक कंप्लीट पैकेज आपको 5000 रुपये के अंडर मिलता है अगर Amazfit Bip smart watch की बात की जाए तो। दोस्तों आज की इस वीडियो के लिए बस इतना ही। ये था वीडियो Amazfit Bip के बारे में। अगर आपको ये वीडियो किसी भी रीजन से पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करिएगा, वीडियो को शेयर करिए, ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइए ताकि ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुंच सके और ज़्यादा लोगों तक जानकारी पहुंच सके Amazfit Bip touch screen smart watch के बारे में। आज के इस वीडियो के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।